Hello and welcome to Omniscience Academy and this is official YouTube channel of Omniscience Academy known as PSC Panchayat. आज हम अपना यूनिट टू एप्टीट्यूड में DEDICATION को पढ़ने वाले हैं। लास्ट चैप्टर में हमने, लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था कि व्हाट इज ऑब्जेक्टिविटी, एक सिविल सर्वेंट को क्यों ऑब्जेक्टिव होना चाहिए। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कि why a civil servant must be dedicated towards public service. तो हम ये जो सारे इस यूनिट में पढ़ रहे हैं एप्टीट्यूड के अंदर जितने भी हम पढ़ रहे हैं ऑब्जेक्टिविटी, नॉन, नॉन पार्टीजनशिप और इम्पार्शियलिटी, ये सारी क्वालिटीज़ या वैल्यूज़ हम पढ़ रहे हैं, तो ये सेकेंड एआरसी में मेंशन्ड है। तो ये क्यों चाहते हैं कि why a civil servant must be dedication, dedicated towards public services. ठीक है, DEDICATION का मतलब क्या होता है कि आपका सारा एनर्जी, टाइम, आप self entirely invested in a particular task, आप पूरे के पूरे तरीके से अपने आप की किसी चीज़ में झोंक देते हो, फिर आप आजू बाजू चीज़ें में ध्यान नहीं देते, आप केवल उसको करने के लिए सारी एक्टिविटीज़ को फॉलो करते हैं, उसे बोलते हैं DEDICATION। ठीक है, इसे क्या बोलते हैं? DEDICATION, जिसमें आपकी सारी टाइम, एनर्जी, कंसंट्रेशन, फोकस, हर चीज़ आपका उस गोल को अचीव करने के लिए होता है, किसी टास्क को कंप्लीट करने के लिए होता है, वो आपका DEDICATION कहलाता है। ठीक है, DEDICATION इन पब्लिक सर्विसेज क्यों चाहिए? हम देखते हैं कि honourable former prime minister of India Rajiv Gandhi ji ने कहा था कि हम यहाँ से एक रुपये भेजते हैं और नीचे जाके वो कुछ पैसों में रह जाते हैं। ठीक है, तो इसका मतलब क्या है कि जो gap between policy formation and implementation है, उसको हटाने के लिए, उसको हटाने के लिए कुछ करना पड़ेगा। ठीक है, उसको इंप्लीमेंट कौन करता है? एक पब्लिक सर्वेंट या सिविल सर्वेंट। ठीक है, सिविल सर्वेंट अगर डेडिकेटेड होगा towards public services, which means welfare of the people, which means he is very much committed towards eliminating all the social evils like poverty, unemployment, malnutrition and uh, abusive uh, activities in the society. ये सारी चीज़ों को हटाने में जब एक सिविल सर्वेंट डेडिकेटेड रहेगा तो वो जो गैप uh, है between policy formation, policy implementation और लोगों में ग्राउंड रियलिटी वो चेंज होगी, वो जो गैप है वो घटेगा। कि यहाँ से अगर हम बोलते हैं, पॉलिसी बनाते हैं कि अगर हम 2050 तक या 2070 तक आ, अपना कार्बन न्यूट्रलिटी जीरो कर देंगे, तो अगर कोई डेडिकेटेड सिविल सर्वेंट्स इसके तरफ, पब्लिक वेलफेयर की तरफ काम करेंगे तो ये एक्चुअली में अचीवेबल है। ऐसा नहीं होगा कि हमारे गोल्स और हमारे अचीवमेंट में डिफरेंस आएगा। तो इस गैप को घटाने के लिए उनको कैसे सिविल सर्वेंट चाहिए? डेडिकेटेड पब्लिक सर्वेंट चाहिए। मेक श्योर कि आपके दिमाग में ये रहे कि जो भी हम पढ़ रहे हैं values, impartiality, non partisanship, objectivity, ये DEDICATION, ये सारी चीज़ें क्या है सेकेंड एआरसी में रिकमेंड की हैं कि एक सिविल सर्वेंट में होनी चाहिए। तो उसे महसूस अगर आप करेंगे तो आपको ये समझने में ज़्यादा आसानी होगी। ठीक है, ये हो गया थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन, क्योंकि हमारे इतना सारा सोशल इविल्स है यहाँ पे, हमारे यहाँ पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट इतना ज़्यादा है कि उसको हटाने के लिए एक्चुअली में डेडिकेटेड पीपल चाहिए। ठीक है, तो व्हाट इज DEDICATION हम डेफिनेशन में देखते हैं। What is DEDICATION?
DEDICATION, again DEDICATION, DEDICATION दिख रहा है, हाँ, DEDICATION is nothing but ability, ability to invest our time, our or his or her time, energy, focus or self or self entirely, entirely towards, towards a particular, particular goal, person, task, etc. क्या है? Your ability to focus, to concentrate, to invest your time, energy और entirely yourself into a particular task. आप किसी चीज़ को करने में बिल्कुल झोंक जाते हैं, फिर आप आजू-बाजू ध्यान नहीं देते हैं, कोई भी कठिनाई आए उसको ध्यान में नहीं रखते हैं और सिर्फ उस टास्क में जुट जाते हैं, वो आपका DEDICATION कहलाता है। इसका एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल विराट कोहली। हम विराट कोहली के वर्क ETHICS की बात करते हैं, विराट कोहली है ना, या सुनील छेत्री, ये फुटबॉलर हैं, ये क्रिकेटर हैं, आई होप आप इनको तो ऑब्वियसली जानते ही होंगे, है ना। तो विराट कोहली की का वर्क ETHICS अगर देखा जाए, he is so much dedicated to his, uh, game that is cricket, कि उनका खाना, उनकी मैरिज का टाइमिंग, ठीक है, वो किस तरह, किस टाइम ऑफ सीजन में मैरिज करेंगे, कब करेंगे, ये उन वो कौन सा खाना खाएँगे, कब खाएँगे, ये भी इनका सब डिपेंडेंट है उनके गेम के ऊपर। दो दो घंटे डेडिकेटेडली, अ, प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है, नो मैटर what, वो टाइम पे ग्राउंड पे पाँच मिनट पहले पहुँचेंगे या दस मिनट आधे घंटे पहले पहुँचेंगे, एक दो मिनट दस मिनट जा-, दो घंटे में से दो, दस मिनट पंद्रह मिनट ज़्यादा, एक, ज़्यादा ट्रेनिंग करेंगे, ठीक है, which shows his DEDICATION towards his game, ठीक है। तो ये DEDICATION का एक बहुत प्यारा एग्जाम्पल है। उसके साथ और क्या देख सकते हैं कि DEDICATION DEDICATION is highest form of, highest, DEDICATION is highest form of, DEDICATION is highest form of commitment, DEDICATION is highest form of, is highest form of commitment, commitment. अब ये क्या है? कमिटमेंट का मतलब होता है टू इंडल्ज योरसेल्फ, ठीक है। आप किसी चीज़ के लिए कमिट कर देते हैं, आप किसी चीज़ के लिए प्रॉमिस कर देते हैं, आप उसके लिए, अ, इंश्योर करते हैं कि ये आप काम करेंगे, that is commitment. Highest form of commitment क्यों है? क्योंकि जब आप कमिट करते हैं, सिर्फ कमिट, अभी हाईएस्ट फॉर्म मतलब DEDICATION की बात नहीं चल रही, सिर्फ कमिट की बात चल रही। जब आप कमिट करते हैं तो हो सकता है कि आप ये फील करें कि आप वहाँ फंस गए हैं, ठीक है, आप बर्डन फील करें, बर्डन फील करें, या आप थोड़ा सा हो, कभी-कभी जब आप कमिट कर देते हैं तो हो सकता है कि आप बर्डन फील करें या फिर आप अपने ऊपर कोई प्रेशर फील करें कि बोल दिया है इसीलिए करना पड़ रहा है। जब आप कमिटमेंट देते हैं तो हो सकता है कि आपको लगे, कभी-कभी ऐसा फील हो कि क्योंकि बोल दिया इसलिए करना पड़ रहा है या फिर बहुत बोझ है। लेकिन जब आप डेडिकेटेड रहेंगे, हाईएस्ट फॉर्म ऑफ कमिटमेंट में आ जाएंगे, जब आप डेडिकेटेड रहेंगे तब क्या होगा? तब आप you yourself get inspired to do it, ठीक है। आप क्या करोगे? You self inspired, self inspired to, self inspired to do और to complete the task, self inspired to complete the task. और आप आइडियल्स को, आइडियाज को या आइडियल्स को अचीव करने के लिए काम करते रहेंगे, ठीक है। तो आप हाईएस्ट फॉर्म ऑफ कमिटमेंट क्यों है? क्योंकि आप, अ, बर्डन फील नहीं कर रहे हैं, यहाँ आप खुद इतने इंस्पायर्ड हैं कि उसको कंप्लीट करने के लिए जा रहे हैं। तो इसीलिए डेडिकेटेड होना जरूरी है, क्योंकि जब आप पब्लिक सर्विस में काम करेंगे then you need to be very energetic towards your work, ठीक है। किसी आपको ऐसा नहीं कि आपको किसी ने बोल दिया, आपको सेल्फ इनर सेल्फ आपका इनर्शिया क्रिएट करेगा कि मुझे ये करना है। अगर आपको कहीं कोई प्रॉब्लम दिखेगी, ऐसा लगेगा कि यार ये इस वाली रोड में कम लोगों को वो मिल रही है, लोगों को, अ, वो जो एजुकेशन का लेवल है वो कम मिल रहा है, तो आप उसके लिए इनर, अगर आपके अंदर उस चीज़ के लिए DEDICATION होगा तो आप इनर सेल्फ आपका इतना उसको, अम, इंस्पायर करेगा, आपको डेडिकेट करेगा, आपको मोटिवेट करेगा करने के लिए कि आपको बर्डन फील नहीं होगा, आपको खुद से अंदर से नए-नए आइडियाज आएंगे और आप उसे कंप्लीट करेंगे। इसीलिए DEDICATION इन पब्लिक सर्विस वो डिमांड करते हैं, ठीक है। एक और चीज़ देखते हैं, दिख रहा है आपको? ठीक है। DEDICATION, DEDICATION can be achieved, can be achieved through, can be achieved through two qualities, can be achieved through two qualities. First one is commitment, अभी हमने ऊपर बात की commitment, and second one is, second one is perseverance, second one is perseverance, perseverance, second one is perseverance. Perseverance का मतलब क्या होता है? Perseverance is consistently, you steadily you work for your goal, ठीक है। आप कंसिस्ट, परसीवरेंस का मतलब कहाँ लिखूं मैं, ठीक है, इसी के नीचे लिख लेता हूँ। Perseverance is not, that is consistent, consistent और steady, steady work towards your goal, work towards your goal despite of, despite of all the, despite of all the difficulties, ठीक है, या constraints या challenges in the path। ये इंपॉर्टेंट है कि परसीवरेंस क्या है कि आप कंसिस्टेंटली अपने काम के प्रति सजग हैं, अपने काम को करते जा रहे हैं despite of all the difficulties, despite of all the challenges in the path, ठीक है, ये परसीवरेंस होता है। और जब आप कमिटमेंट और परसीवरेंस दोनों दिखाते हैं, that becomes your DEDICATION towards that particular thing, object, goal, that, um, vision, जो भी कहना चाहें आप, ठीक है। तो ये DEDICATION का वो है। अब हम देखेंगे व्हाट इज, अभी हमने समझा DEDICATION क्या होता है, ठीक है, DEDICATION की डेफिनेशन देखी, विराट कोहली का एग्जाम्पल देखा, ठीक है। DEDICATION is the highest form of commitment. DEDICATION कैसे बनाया जा सकता है, तो कमिटमेंट और परसीवरेंस से DEDICATION मिलके बनता है, मतलब इससे और स्ट्रांग होता है, इससे हाईलाइट होता है DEDICATION, ठीक है, इन दोनों क्वालिटीज से। अब हम देखेंगे what is DEDICATION in public service. अभी हमने क्या देखा, DEDICATION। अब हम देखेंगे what is DEDICATION in public service, ठीक है। नाउ हमने DEDICATION कंप्लीट कर लिया, अब हम देखेंगे DEDICATION टू PUBLIC SERVICE। तो DEDICATION is DEDICATION to PUBLIC SERVICE is nothing but DEDICATION, DEDICATION to public service, public service is to integrate, to integrate, integrate ourselves, ourselves with, with idea of, idea of public good, public good, welfare of society, welfare of society और पब्लिक और पब्लिक सर्विस। जब आप अपने आइडिया को अपने सारे, जब हमने क्या देखा, Virat Kohli is dedicated towards cricket, ठीक है, तो उन, हमने देखा जब वो डेडिकेशन, वो same level of your actions, your energy towards a particular task come और you integrate with public good, public welfare या पब्लिक सर्विस, जब आप पब्लिक के डेडिक-, पब्लिक के सर्विस के लिए यही डेडिकेशन लेके आते हैं, that becomes your dedication towards public service, ठीक है। वो उसी सेंस को आप इंटीग्रेट करते हैं, अपने आप को इंटीग्रेट करते हैं टुवर्ड्स पब्लिक गुड और public service. For example, for example Kailash, Kailash Satyarthi sir, ठीक है, कैलाश सत्यार्थी सर हैं, ठीक है, या मदर टेरेसा है, या मदर टेरेसा है। हो, हो सकता है कि आपको और भी नाम याद आ रहा हो, आप वो लिख सकते हैं, ठीक है, जो अपने, जो समाज के कार्यों में अपने आप को निहित कर देते हैं, ठीक है, अपने, अ, सारे, अ, अपने सेल्फ को, अपने नॉलेज को, सारी चीज़ों को किस चीज़ के लिए झोंक देते हैं, towards welfare of the people, ठीक है, लोगों के हित के लिए, वो होते हैं इंटीग्रेट, वो होते हैं डेडिकेटेड पीपल। जैसे कैलाश सत्यार्थी सर, मदर टेरेसा, ये सारे लोग डेडिकेटेड पीपल थे टुवर्ड्स पब्लिक सर्विस। अब नेक्स्ट देखते हैं कि पब्लिक सर्विस पे जब आप डेडिकेटेड होते हो तो यू गेट मोटिवेटेड, ठीक है। Dedicated person, dedicated person Person in civil service, person in civil services और public service is not affected by, not affected by, affected by the work given to him, the work given to, given to him or her, him or her, whether the work is, whether the work is bored, boring, उसका ऐसा कुछ फीलिंग नहीं होता है, या उनके, उनके जो एक्सपेक्टेशन थी, उनके अनएक्सपेक्टेड वर्क है, अनएक्साइटिंग है, नॉन एक्साइटिंग है, अनएक्साइटिंग या नॉन एक्साइटिंग जो भी है आप देख लीजिएगा, ठीक है, नॉन एक्साइटिंग है, चलो नॉन एक्साइटिंग ही लिखते हैं, नॉन एक्साइटिंग वर्क है या बोरिंग है या उनके मुताबिक नहीं है जो वो वर्क चाहते थे, ये सारी चीज़ें एक डेडिकेटेड इंडिविजुअल को अफेक्ट नहीं करती हैं। ये सारी चीज़ें एक डेडिकेटेड इंडिविजुअल को अफेक्ट नहीं करती हैं। अगर कोई व्यक्ति डेडिकेटेड है टुवर्ड्स हिज वर्क तो उसको जो भी काम दिया जाएगा, जैसा भी काम दिया जाएगा, वो उसे कंप्लीट करेगा, और यही सिविल सर्विस में वो डिमांड करते हैं। For example, example former I P S officer, former, former I P S officer and अभी वो, अ, राज्यपाल, हमारे यहाँ राज्यपाल भी रही हैं, है ना, हमारे यहाँ मतलब, अ, पुडुचेरी में उन्होंने राज्यपाल दिया है, किरण बेदी मैम, ठीक है, former IPS officer Kiran Bedi ma'am, Kiran Bedi ma'am. इनकी एक स्टोरी सुनी होगी, उन्होंने यूट्यूब में खुद बताई है कि, अ, she was very brave, है ना, IPS first IPS, IPS of India. तो उन्होंने क्या किया, जब उनको ट्रांसफ़र किया गया इन जेल, ठीक है, उनको एक जेल में ट्रांसफ़र किए, कर दिया गया फॉर वर्क। तो ऐसा नहीं कि क्योंकि उनकी अच्छी जॉब थी पब्लिक सर्विस में, ये सोचे कि आपको एक जिले से सीधे एक जेल में भेज दिया जाए टू वर्क, है ना। तो आईपीएस तो थी, उनका काम है काम, उनका काम है जो भी मैंने आईपीएस की वर्दी ली है, जो भी अपना, जो मैंने कोड ऑफ कंडक्ट है मेरा, उस पर काम करना, अब मुझे कहीं भी भेजा जाए। तो वो जहाँ भी रहती, क्योंकि डेडिकेटेड पर्सन थी, वो अच्छा काम करती, उन्हें जेल में काम करने के लिए भेजा गया। तो उन्होंने, उनको लगा कि वो उनके लिए पनिशमेंट जॉब होगी, लेकिन क्योंकि वो डेडिकेटेड पर्सन थी, उन्होंने वहाँ पे सारी चीज़ें रिफॉर्म की, जेल के अंदर रिफॉर्म्स लेके आई। वो क्या किया उन्होंने, जेल में रिफॉर्म लेके आए, उन्होंने खाने की क्वालिटी को बेटर किया, फूड क्वालिटी को फूड क्वालिटी को, ये सारी बातें उन्होंने अपने इंटरव्यू में खुद ही बताई थी, है ना। क्वालिटी को इम्प्रूव किया। वहाँ पे प्रिजनर्स के लिए, प्रिजनर्स के लिए क्लासेस अरेंज की। क्या क्लासेस अरेंज की? ताकि वो अच्छे बेहतर इंसान बन पाए। देखो दो टाइप के लॉज होते हैं, एक रेस्टिट्यूटिव लॉ और एक रिस्ट्रिक्टिव लॉज, ठीक है। रिस्ट्रिक्टिव लॉज क्या होते हैं? जो ट्रांसफॉर्म, जो रिस्ट्रिक्टिव करते हैं वो क्या करते हैं कि इसको डेथ पेनल्टी दे दो, इसको मार दो। और जो मॉडर्न सोसाइटी होती है वहाँ पे कैसे लॉ होते हैं? रिफॉर्मेटिव लॉज होते हैं कि लोगों को सुधारा कैसे जाए। अगर उससे कोई गलती हुई है तो उसे जेल तो भेजा जाए, बट वहाँ पे ऐसी कुछ चीज़ें उसको सिखाई जाए तो ताकि वो वहाँ से इम्प्रूव होके निकले, वो वापस जब समाज में आए, उनको प्रिजन क्यों भेजते हैं? क्योंकि वो समाज के जो कुछ नियम और कायदे कानून हैं जिस सिविल सोसाइटी में रहा जाता है उसको ब्रेक करते हैं, इसलिए वहाँ भेजते हैं। वहाँ से वो सुधर के बाहर आए, ये कोशिश उन्होंने की। तो हो सकता था जिन्होंने उनको वहाँ भेजा हो उन्होंने उनको पनिशमेंट जॉब टाइप के भेजा हो, पनिशमेंट पोस्टिंग जिसको बोलते हैं, लेकिन क्योंकि वो डेडिकेटेड इंडिविजुअल हैं, वो सिविल सर्विसेज के प्रति डेडिकेटेड है, तो उनको कहीं भी भेजोगे वो काम करेंगी, है ना। वो आज भी कितना एक्टिवली काम करती है क्योंकि वो डेडिकेटेड टुवर्ड्स वर्क हैं। तो that becomes her you know example कि डेडिकेटेड पर्सन को आप कैसा भी काम दो, बोरिंग, अनएक्सपेक्टेड, या उनको जो उन्होंने डिमांड ना किया हो, ऐसा डेडिकेटेड पर्सन कोई डिमांड नहीं करता है कि मुझे ये वाला सिलेक्टिव वर्क करना है, उसे वो डेडिकेटेड रहता है towards each and every aspect of the work, ठीक है। इसीलिए डेडिकेटेड पब्लिक सर्वेंट निकाला जाता है। उसका बहुत एग्जाम्पल हमने किरण बेदी मैम का देखा। नेक्स्ट है, मैं इसको मिटा दूं पहले, है ना। पब्लिक सर्विस में दो हमने एस्पेक्ट देख लिए, तीसरा एस्पेक्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कि dedicated ensure sense of duty, एक सेकेंड मैं इसको साफ कर लूं। हाँ, DEDICATION जो है वो इंश्योर करता है, DEDICATION ensures, DEDICATION ensure that his duty, his or her, his or her duty becomes end in itself, end in itself. इसका मतलब क्या हुआ कि वो अपने काम में इतने मगन हो जाते हैं कि एक्चुअली में वो अपने काम को ही सब कुछ मान लेते हैं। मतलब वो जो कर रहे हैं उससे क्या परिणाम आएंगे उसकी, उसकी परवाह किए बिना वो अपने काम में इतने लीन हो जाते हैं कि उसी को एंड मान लेते हैं कि अगर मैं जो ये कर रहा हूँ यही बेहतर है। फॉर एग्जाम्पल, अगर विराट कोहली अपने प्रैक्टिस को अच्छा करते हैं, इंप्रूव करते हैं, तो इवन दो अगर उनके लास्ट में कम रन भी बनते हैं लेकिन उन्होंने अपने प्रैक्टिस में बहुत अच्छा किया है, तो वो कोशिश करते हैं कि हाँ ये ज़्यादा बेहतर है रेदर कि उन्होंने प्रैक्टिस कम की और मैच में ज़्यादा कम रन, ज़्यादा रन बन जाए। मतलब आपने मेहनत कम की और रिजल्ट ज़्यादा मिला, वो उससे सेटिस्फाई नहीं होते हैं। वो किससे कि वो अपनी ड्यूटी की तरफ कितने लॉयल रहे, कितना उन्होंने उसके लिए काम किया। हो, ऑल दो हो सकता है कि आपने बहुत प्रैक्टिस की, बहुत मेहनत की, एग्जाम नहीं निकला, लेकिन अगर वो सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन आपका DEDICATION टुवर्ड्स आपकी प्रिपरेशन आ गया तो आप ज़्यादा सेटिस्फाइड पर्सन निकलोगे, ठीक है। तो ऐसा ही होता है कि अगर आप DEDICATION, DEDICATION जो है वो इंश्योर करता है कि आप अपने ड्यूटी को ही एंड मान लेते हो, जो वो आप काम कर रहे हो उसी में ही आपको सब सेटिस्फैक्शन मिलने लगता है। फॉर एग्जाम्पल गांधी जी, गांधी जी, ठीक है, रिजल्ट से कम और उसके जो उनका प्रोसेस है उसकी तरफ, जो अहिंसा की तरफ उनका DEDICATION था, लोगों की हेल्प की तरफ उनका DEDICATION था, वो उनको पैदल चलाता था, ठीक है, वो इंडिगो रिवोल्ट के लिए ले जाता था, तो उसमें उस प्रोसेस में ही लोगों की हेल्प करने में ही वो लोगों के वॉशरूम सा, साफ करते थे ये बताने के लिए कि देखो there is no difference between work and lower caste upper caste का ये सारा जो मसला है वो ख़त्म करो। तो ये जो गांधी जी का प्रोसेस था उसी में वो उसको एंड मानते थे, ठीक है, it is end in itself. अहिंसा, ठीक है, लोगों की मदद करना, ये सारी चीज़ें उनके लिए एंड थी। तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि what is DEDICATION to public services. हमने कुछ एग्जाम्पल्स अच्छे अच्छे देख लिए, कोशिश करना कि आप इसे एग्जाम में यूज़ करें तो आपको ज़्यादा फायदेमंद होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे empathy towards weaker section of society, tolerance, empathy, sympathy towards weaker section of society. फिर हमारा एप्टीट्यूड खत्म होगा और हम इमोशनल इंटेलिजेंस की तरफ चलेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.